गुड मॉर्णिंग इस्टूडेंट्स, आज का हमारा टोपिक है इक्वी सिटम में बिजनो धाने का परिवर्धन, डेवलपमेंट और इस्पोरेंजियम इन इक्वी सिटम जैसा कि आप सभी जानते हो, इक्वी सिटम के जनानक्षम पर्रो है, फर्टाइल सूट पर इस्टो बिलस या संकू का निर्माण होता है डाइगराम में आप देख सकते हो, ये एक फर्टाइल सूट है और इसके सिर्ष भाग पर एक स्टो बिलस या संकू है इक्वी सिटम के जनानो धानी धरिया इस परेंजियो फोर मिलकर स्टो बिलस या संकू का निर्माण करते हैं तो जब इस फर्टाइल सूट यानि जननक्षम पर्रो है के सिर्ष भाग पर स्टो बिलस या संकू का निर्माण होता है उससे पहले जननक्षम पर्रो है की व्रद्धी रुक जाती है और इसका सिर्ष भाग है वो संक्वाकार हो जाता है और यह संक्वाकार सिर्ष भाग स्टोबिलस के अक्स के रूप में कारिये करता है और इस अक्स पर बिजानू धानी धर स्पोरेंजियो 4 के आध्धिक या प्राइम ओर्डिया अग्रा बिशारी करम में परिवर्धिक होते हैं यहां आप ए वाला डाइग्राम देखी जिसमें एक संकू एक्सिस है और इस संकू एक्सिस के उपर ये बिजानू धानी धर स्पोरेंजियो 4 है वो लगे रहते हैं और संकू एक्सिस या कौन एक्सिस के उपर स्पोरेंजियो 4 के लगने का करम होते हैं अगरा बिशारीय उशे रहते हैं और उपर की और नए नए स्पोरेंजी फोर बनते रहते हैं, तो जो प्राइमोरडिया बनता है या जो विजळणों धानी धर के आधिक जो बनते हैं, वो पहले अर्दे संद्राकार होते हैं, देखिए हैं, आप डाइग्राम H वाला देखिए, H वाला ये प्राइम ओडिया पहले अर्दचंद्राकार होता है परन्तु बाद में इसका आधार भाग संकुचित हो जाने के कारण ये चत्री का कार हो जाता है आप आई और जे वाले डाइग्राम देख सकते हो ये तीनों डाइग्राम बिजनुदानी धर के ही है प्रारम में बिजन बिजनुदानिया इन बिजनुदानी धरों के सिखर तटों पर उपस्तित सतही कोशिकाओं सुपरफीशियल सेल्स से परिवर्धित होती है देखिए इक्वी सिटम में बिजनुदानियों का परिवर्धन यूस्पोरेंजिय टाइप का होता है आप सब जानते हो कि टेरिड यूस्पोरेंजिय टाइप के डिवलप्मेंट का मतलब होता है यहां प्रतिक बिजनुदानी का परिवर्धन एक से अधिक प्रारंबी कोशिकाओं से होता है अर्थार्थ एक से अधिक प्रारंबी कोशिकाओं मिलकर एक बिजनुदानी का परिवर्धन करती है इसलिए इस सब्सक्राइब तो इस प्रकार ये एक सेंदिक बिजर्णों धानी प्रारंबी कोशिकाई मिलकर बिजर्णों धानी का निर्माण करती है। सर्वपर्थम क्या होता है। इन बिजर्णों धानी प्रारंबी कोशिकाई में एक परिनतिक पेरी क्लिनल डिविजन होता है जिसके प्रिणाम से उरूप बहार और अंदर कोशिकाई की दो लेर्स बन जाती है। यहाँ देखिए बहार वाली जो सेल है वो आउटर डोटर सेल कहलाती है और अंदर वाली जो सेल है वो इननर डोटर सेल कहलाती है। यानि बाहरी पुत्री कोशी काई और भीत्री पुत्री कोशी काई अब देखो जो बाहर वाली बाहरी पुत्री कोशी काई जो होती है आउटर डोटर सेल जो होती है ये वाली आउटर डोटर सेल है वो इन आउटर डोटर सेल में कई अपनतिक और परिनतिक विभाजन होते है जिसकी परिणाम सवरूप एक बिजानु धानी का जेकेट बनता है और साथ ये साथ कुछ मात्रा में बिजानु जन उत्तक इस्पोरोजेनस टिश्यू भी बनता है एक और फिर से सुनिए आउटर डोटर सेल्सें इन आउटर डोटर सेल्स में कई अपनातिक और परिनातिक विभाजन होते हैं जिसकी परिणाम सवरूप बिजानु धानी का जेकेट बनता है और कुछ मात्रा में बिजानु जन उत्तक इस्पोरोजेनस टिश्यू बनता है और जो इनर डोटर सेल्स होती है उनसे बिजानु जन उत्तक का निर्माण होता है देखिए एक लाइन डाइगराम या चार्ट के माद्यम से अपन समझेंगे कि क्यू सिटम में बिजानु धानी का परिवर्दन किस परकार्शे होता है सर्व पर्थम देखिए बिजानु धानी प्रारम भी काएं मतलब यहां पर एक से अधिक सेल्स है जो बिजानु धानी के निर्माण में भाग लेगी इस्पोरेंजेल इनिसेल सेल्स है इन स्पोरेंजेल इनिसेल सेल्स में परी नतिक पेरी क्लीनल डिवीजन होगा जिसके परिणाम सवरू बाहरी पुत्री कोशिकाएं आउटर डॉटर सेल्स बनेगी और भीतरी पुत्री कोशिकाएं इनर डॉटर सेल्स बनेगी सबसे पहले हम देखते हैं कि जो बहरी पुत्री कोशिकाएं हैं उन बहरी पुत्री कोशिकाओं में कई अपनतिक और परिनतिक विभाजन होंगे जिसके परिनाम सवरू बाहर की ओर दो तीन इस्तरी जैकेट बनेगा और भीतर की ओर बीजनु जन उत्तक इस्पुरोजिनस टिश्यू बनेगा इसके बारि जेकट सेल्स है जो बारी जेकट सेल्स की जो दो तिन परते हैं उन परतों में उन जेकट सेल्स में कई अपनतिक और परिनतिक विभाजन होते हैं जिसके परिणाम सो रूप दो से साथ इस्तरों की बनीवी बिजनुदानी बित्ती का निर्माण होता है। इस दो से साथ इस्तरी बिजनुदानी बित्ती की सबसे बीतर वाली पायत जो है वो टेपीटम का कारिये करती है। और सेस जो परते हैं वो बिजानुदानी भित्ती के रूप में कारी करती है। बिजानुदानी भित्ती में जो परते होती हैं उनमें से केवल बाहर वाली दो परते ही बचती है। सेस अंदर जो परती होती है वो और टेपिटम जो है वो विगटित होकर पेरी प्लाजमोडियल द्रव का निर्मान करती है एक और फिर से रिप्रिट कर देती हूँ कि यहां से आप देखिए जेकेट इस्तर दो तिन यहां पर कोशिकाओं की लेयर है उन जेकेट इस्तर की कोशिकाओं में पुने अपनातिक और परिनातिक विभाजन होते हैं जिसके प्रिणौम सोरूप दो से साथ इस्तरी बिजणोधानी बित्ती का निर्मान होता है इस बिजानो धानी बित्ती की सबसे भीतर वाली जो परत है वो टेपिटम के रूप में कारिये करती है और बाहर वाली जो परते हैं वो बिजानो धानी बित्ती के रूप में कारिये करती है फिर बिजाणो धानी बित्ती की भी केवल दो परते ही अंत में बसती है बिजाणो धानी बित्ती की सेश जो अंदर वाली परते हैं वो विगटित हो जाती है तो बिजणो धानी भीत्ती की सेश अंदरवाली परते साथ ये साथ चो सबसे अंदरवाली पर टेपीटम है वो सब विगटित हो जाकर होकर पेरी प्लाजमोडियल दरव का निर्माण करती है तो पेरी प्लाजमोडियल दरव कौन-कौन मनाता है एक तो टेपिटम और दूसरी बिजणो धानी बित्ती की दो परतों को छोड़ कर सबसे बाहर वाली दो परतों को छोड़ कर अंदर वाली बाकी सब परतें विगटी तोकर पेरी प्लाजमोडियल द्रवका निर्माण करती है फिर अपन देखेंगे बीत्री पुत्री कोशी का है इनर डोटर सेल्स देखिए इनर डोटर सेल्स में कई तलों में विभाजन होते हैं जिसके परिणाम सुरू बिजणो जन उत्तक इस्पुरोजीनस टिश्यू का निर्माण होता है इस प्रकार देखिए 21 सिटम में विजणो जन उत्तक का निर्माण बाहरी और भीत्री दोनों डोटर सेल्स से होता है अपने बहारी डोटर सेल का जब डवलेपमेंट देखा था तब हमने देखा था कि बहारी डोटर सेल जो है उससे भी बिजनुजन उत्तक इस्पोरोजिनस टिशू बनता है और जो इनर डोटल या भीतरी डोटर सेल है उससे भी बिजनुजन उत्तक बनता है यानि आउटर ड बिजनुजन उत्तक और इन्नर डोटर सेल्स बनता है दोनों बिजनुजन उत्तक यह स्पोरोजिनस टिश्यू है दोनों में जो सेल्स है वो अंत में उनमें कई वार विवाजन होते हैं उन सेल्स में बिजनुजन उत्तक में जो सेल्स होती है उनमें कई वार विवाजन होते ह रिदल यूर्ट में बिस्पोर मदर सेल्स बन रहा है तो इनने डोर्टर सेल्स से ध desserts बन रहा है और आंत में दोनों से ही भी rider मात्री कोशिकों का निर्माण होता है इस पूर मदर सेल्स का निर्माण होता है आगे देखिए इस पूर मदर सेल्स जो होती है इस पूर मदर सेल्स में से लगवाग 30% सेल्स है विगटित हो जाती है इस्पोर मदर सेल से टोटल उनमें से 30% इस्पोर मदर सेल विगटित हो जाती है और केवल 70% इस्पोर मदर सेल ली किरिया सेल रहती है ये किरिया सेल इस्पोर मदर सेल पेरी प्लाज मोडियल द्रव में तेरती रहती है पेरी प्लाज मोडियल द्रव कहां से बना था देखो अपने देखा था जब आपने आउटर डोटर सेल का डेवलप्मेंट देखा था उस टायम पे हमने देखा था कि एक तो टेपिटम वाली लेर और एक बिजणू धानी भित्ती की अंदर वाली जो लेर से वो विगटी तो कर पेरी प्लाज मोडियल द्रव का निर्माण करती है तो जो क्रिया सील बिजणू मातरी कोशी के स्पोर मदर सेल्स जो होती है वो इस पेरी प्लाज मोडियल द्रव के अंदर तेरती रहती है अंत में क्या होता है इन स्पोर मदर सेल्स में अद्ध सुत्री विभाजनिया म इसके परिणाम सोरू परतेग स्पोर मदर सेल एक बिजानु चतुस्क इस्पोर टेटराड को जन देती है। और परतेग स्पोर टेटराड में चार बिजानु होते हैं और फिर ये बिजानु अलग अलग होकर पेरिप्लाजमोडियल द्राव में तेरते रहते हैं। परफिर रिपीड कर देती हूं कि बिजानु जन उट तक से जो टोटल स्पोर मदर सेल बनती हैं उनमें से 30% स्पोर मदर सेल विगटित हो जाती हैं कि वह 70% स्पोर मदर सेल ले किरिया सेल रहती हैं। इन 70% स्पोर मदर सेल में अर्धसुत्री विवाजन होता है जिसके प्रेणाम सुरूब स्पोरिय विजणों का निर्मान होता है चुनकि यहां पे स्पोर मदर सेल में अर्धसुत्री विवाजन से विजणों बन रहे हैं इसले जो बिजानलों बनेंगे बुए गुनिक होंगे थेंक्यू